Gul Ahmed textile mills कपड़े मैन्युफैक्चर करता है और सेल करता है। pakistan stockexchange में ये लिस्टेड है, kse 100 index में शामिल है और मैन्युफैक्चरिंग ऑफ क्लॉथ्स में इनका अपना एक नाम है। इसके बहुत सारे ब्रांड्स हैं जैसे कि आइडियाज़ वगैरह। तो चलें चलते हैं fundamental analysis की तरफ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक और नए टॉपिक के एक और नए कंपनी के एनालिसिस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है, कंपनी है, वो gul ahmed textile mills है। तो आज के टॉपिक में हम gul ahmed textile mills के fundamental analysis और ratios को हम देखेंगे। तो आइए चलें टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले gul ahmed textile mills gatm के नाम से मशहूर है, kse 100 index में शामिल है। तो आज का अगर हम करंट प्राइस देखें तो इसका जो करंट प्राइस है वो 21.84 पे क्लोज़ हुआ है। बुक वैल्यू पर शेयर अगर हम देखें ट्रेलिंग 12 मंथ का, तो इसका हमारे पास जो बुक वैल्यू आ रहा है वो 59 ऑलमोस्ट 60 के करीब आ रहा है ट्रेलिंग 12 मंथ का। उसके बाद अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं, 52 वीक रेंज का। इसने कैसा बिहेव किया है 52 वीक में, यानी कि 12 महीनों में। तो इसका जो रेंज रहा है वो लोएस्ट जो है इसका 21.45 रहा है, जबकि जो हाईएस्ट इसका वैल्यू रहा है वो 50.10 रहा है, यानी कि इसका जो लोएस्ट है वो 21.45 पे है और हाईएस्ट 50.10 पे है। ये 52 वीक रेंज का, यानी एक साल का वो इसी रेंज में मूव कर रहा है। तो अगर हम करंट प्राइस को देखें तो करंट प्राइस जो है वो इसका 21.84 पे है और ये एक तरह से आप देख लें कि 52 वीक लो पे मिल रहा है। तो लास्ट में हम डिस्कस करेंगे कि अगर ये 52 वीक लो पे अगर हमें मिल रहा है तो इसे हमें बाय करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम चलते हैं, that is 1 year change. इसका जो एक साल में चेंज रहा है इसकी प्राइस में वो 51.5% नेगेटिव में है। इसका मतलब ये हुआ कि एक साल का जो इसके प्राइस में चेंज आया वो नेगेटिव में आया है, तकरीबन पूरे 51% ये अभी लो पे है, यानी कि अगर आप कहें तो 51% ये डिस्काउंट पे मिल रहा है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम चलें तो प्रिंसिपल एक्टिविटी है कि ये जो gul ahmed textile mills है इसका जो मेन एक्टिविटी है वो क्या है, वो पहले भी हमने डिस्कस किया था, that is manufacture and sales textile products. ये टेक्सटाइल से रिलेटेड प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर भी करता है और सेल्स भी करता है। आप लोग सब जानते हैं आइडियाज़ इनका एक ब्रांड है, बहुत सारे इनके ब्रांड्स मौजूद हैं। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ हम चलते हैं तो ये हमारे पास है जनाब मार्केट कैपिटलाइजेशन। गुल अहमद का जो करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो तकरीबन 13.5 बिलियन यानी 13.5 अरब का जो है इसका मार्केट कैपिटल बनता है।
नेक्स्ट पॉइंट की जानिब हम चलते हैं, that is P ratio. Trailing twelve month में इसका जो प्राइस टू अर्निंग रेशो रहा है वो 1.51 है, तो पी रेशो भी इसका कम है, फेयर वैल्यू पे है। नेक्स्ट पॉइंट है जनाब अर्निंग पर शेयर इसका ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में that is very good for Gul Ahmed 14.44, यानी इसका जो अर्निंग पर शेयर रहा है ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में वो एक बेहतर अर्निंग कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम चलते हैं डिविडेंड यील्ड। तो जो इन्वेस्टर हजरात डिविडेंड सीक करते हैं उनके लिए डिविडेंड यील्ड जानना बहुत ज़रूरी होता है। इससे रिलेटेड अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में बता दें, इस पर हम अलग से वीडियो बनाएंगे रेशोज़ के हवाले से, जैसे कि earning per share, PE ratio, dividend yield, इन सारे रेशोज़ पे हम अलग से वीडियो बनाएंगे। अगर आपको समझ में नहीं आ रही तो आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा। तो इसका जो डिविडेंड यील्ड है वो ज़ीरो है, यानी इसका मतलब है कि 2021 के बाद जो है ना इसने कोई डिविडेंड अभी तक पे नहीं किया है। तो इसका मतलब है ये डिविडेंड पेइंग कंपनी नहीं है अगर आप डिविडेंड सीकर हैं तो। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम चलते हैं, that is return on equity. तो रिटर्न ऑन इक्विटी क्या है इसके बारे में भी अगर आपने जानना है तो मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा। तो इसकी वैल्यू की अगर हम देखें रेशो की तरफ तो ये 24% रिटर्न ऑन इक्विटी दे रहा है। इसका मतलब है जो शेयर होल्डर्स की इक्विटी है इस पे जो प्रॉफिट कमा रहा है वो 24% का ये प्रॉफिट कमा रहा है। और अमूमन जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो 12 या 15% से अबव को अच्छा या बेहतर तसव्वुर किया जाता है। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ हम चलते हैं। तो ये हमारे पास आ रहा है जनाब debt to equity ratio 57% या 50% एक अच्छा माना जाता है। अगर कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशो अगर 100 है, 100% है तो वो अच्छा नहीं माना जाता। तो ये इस वक्त 100% से कम है, इसका मतलब है ये बेहतर डेट टू इक्विटी रेशो पे मौजूद है ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम चलते हैं। तो ये जनाब हमारे पास आ रहे हैं टोटल एसेट, यानी फर्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट के मुताबिक 2023 के टोटल एसेट इसका आ रहा है one nineteen point seven billion rupees, यानी 119 अरब की ये टोटल कंपनी का एसेट है, यानी 119 अरब का कंपनी का एसेट बनता है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम चलते हैं तो दैट इज़ टोटल लाइबिलिटीज़, यानी कंपनी के ज़िम्मे कौन कौन से वाजिबात है या कितने वाजिबात है जो उसने देना है, यानी कंपनी का अपना नहीं है, वो किसी भी सूरत में या किसी भी टाइम इसने पे करना है दूसरों को। तो ये हमारे पास आ रहा है जनाब 59 बिलियन रुपीज़, यानी 59 अरब रुपीस का इसका टोटल लाइबिलिटीज़ बनता है। अगर हम एसेट, टोटल एसेट और लाइबिलिटीज़ को कंपेयर करें तो एसेट के मुकाबले में लाइबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा नहीं है। तो जब हम रेशोज़ को देखते हैं, fundamental analysis करते हैं, तो इसमें एसेट और लाइबिलिटी का भी एक बहुत ज़्यादा किरदार है। तो आपने जो है ऐसे कंपनीज़ को चूज़ नहीं करना है इन्वेस्टमेंट के लिए जिनका एसेट और लाइबिलिटी का जो रेशो है वो बहुत कम हो। यानी आपने ऐसे कंपनी को चूज़ नहीं करना है जिसका लाइबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हो, तो उन कंपनीज में आपने बाइंग नहीं करनी है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम चलते हैं जी। तो ये हमारे पास है जी बीटा। तो बीटा क्या है इसके बारे में हम अगले किसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस कंपनी का जो बीटा है वो 1.2 आ रहा है। तो बीटा एक तरह से वॉलेटिलिटी को शो करते हैं कि इंडेक्स के हिसाब से जो gul ahmed textile mills है ये कैसे बिहेव कर रहे हैं। तो ये 1.2, तो 1.2 जो है तकरीबन एक स्टेबल बीटा माना जाता है कि इसके जो फ्लक्चुएशन है प्राइस में वो बहुत तेज़ी के साथ या बहुत ज़्यादा नहीं आ रहे इंडेक्स के हिसाब से। तो ये भी एक तरह से गुड पॉइंट है for gul ahmed textile mills। तो बीटा भी इसका कम यानी वॉलेटिलिटी इसमें ज़्यादा नहीं है। इसका मतलब है कि ये आपको कम टाइम में बहुत ज़्यादा रिटर्न नहीं दे सकता है। तो ये कुछ रेशोज़ थे gul ahmed textile mills के बारे में। अब हम आते हैं कि ये हमारे दोस्त ज़ीशान साहब ने रिक्वेस्ट किया था, तो उनके रिक्वेस्ट पे हमने ये वीडियो बनाया है। तो अब हम आते हैं कि अब ये इन सारे रेशोज़ को फंडामेंटल को देखते हुए अब कंपनी को बाय करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो अब इन सारे रेशोज़ को ज़रा हम एक समराइज़ करते हैं। तो जनाब अभी हमने डिस्कस किया कि इसका जो करंट प्राइस है और जो बुक वैल्यू पर शेयर है, तो बुक वैल्यू के हिसाब से करंट जो प्राइस है बहुत लो पे मिल रहा है, यानी कि बुक वैल्यू से आपको ये बहुत कम रेट पे मिल रहा है। तो एक पॉइंट यह हुआ कि बुक वैल्यू से कम पे आपको ये प्राइस मिल रहा है, तो that is good for Gul Ahmed textile mills और इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा माना जाता है बुक वैल्यू से अगर करंट प्राइस कम हो। Number one point for Gul Ahmed. Second point की तरफ हम चलें तो वो 52 वीक रेंज का है। जैसे कि हम देख रहे हैं कि यहाँ पे जो 52 वीक का रेंज है उसमें अभी जो करंट प्राइस है वो 52 वीक के लो पे ट्रेड कर रहे हैं। तो that is another good point for investment या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट, क्योंकि कंपनी जो है अभी 52 वीक के लो पे ट्रेड कर रहे हैं। तो ये सेकेंड पॉइंट हुआ शॉर्ट टर्म के लिए या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। वन ईयर चेंज भी अगर हम देखें तो माइनस फिफ्टी वन परसेंट है। इसका मतलब है कि साल में इसका अभी जो प्राइस है वो नेगेटिव में फिफ्टी परसेंट नीचे गिरा हुआ है। तो अगर हम यहाँ पे बाई करते हैं तो उस सूरत में अगर ये फिफ्टी वन परसेंट या थर्टी परसेंट रिकवर भी करते हैं तो उसी हिसाब से हमें रिटर्न मिल सकता है। उसके बाद जो अगले, अगला रेशो है उसकी तरफ हम चलते हैं जी। तो इन रेशो में हमने देखा कि इसका जो पीई रेशो है वो भी एक अच्छे लेवल पे मौजूद है। अर्निंग पर शेयर भी ये अच्छा कर रहा है। इस तरह रिटर्न ऑन इक्विटी भी इसका 24% है, जो कि हमने कहा कि बेहतर माना जाता है। तो पीई रेशो, ईपीएस और इक्विटी पे रिटर्न ऑन इक्विटी को देखते हुए ये रेशो भी कंपनी के बारे में बता रहे कि आप यहाँ पे बाई कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए या लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए।
उसके बाद जो अगला जो हमने डिस्कस किया था रेशो, वो था डेट टू इक्विटी रेशो। अब डेट टू इक्विटी रेशो भी इसका 57 परसेंट, यानी कंपनी बहुत ज़्यादा डेट में नहीं फंसा हुआ है। इस तरह अगर हम एसेट भी देखें तो अच्छा खासा इसके पास एसेट है, लाइबिलिटीज़ इसका एसेट के मुकाबले में बहुत ज़्यादा नहीं है। इसी तरह बीटा इसका यानी वोलेटिलिटी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है। तो इसका मतलब है कंपनी के सारे रेशोज़ को देखते हुए इस प्राइस पे अगर हम कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए और long longer period of time के लिए, तो उस सूरत में ये आपको एक अच्छा गेन दे सकते हैं। कि इवन दो कि ये kse 100 index में है, लेकिन किसी भी ब्रोकर हाउस की तरफ से gatm के बारे में बाय कॉल नहीं दिया हुआ है, लेकिन आप अपने रिसर्च के हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं कि आपने इसमें बाय करना है या नहीं करना है। अब इसमें एक बात यह हो कि बीटा आपको बता रहे कि अगर आप अभी ख़रीदते हैं इन सारे रेशोज़ को देखते हुए, तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं कि एक महीने दो महीने में आपको एक अच्छा रिटर्न मिलेगा, क्योंकि बीटा कम होने का मतलब है कि कंपनी में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा नहीं है। तो आपको शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट यानी कम से कम छः महीने और ज़्यादा से ज़्यादा एक साल या डेढ़ साल के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। अगर आपकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी एक साल से दो साल का है तो आप gul ahmed textile mills में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और दूसरा ट्रेडिंग के तौर पर ट्रेडिंग के लिए ये कंपनी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि बीटा बता रहे कि अगर आप एक दिन में इसमें ट्रेड करके कमाना चाहते हैं तो ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो हमारा पर्सनल सजेशन यही है कि आप gul ahmed textile mills में एक शॉर्ट टर्म के लिए या एक लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इस वीडियो से रिलेटेड आपके जो जहन में सवालात हो आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा। ये जो जितने भी रेशोज़ हम कंपनी के एनालिसिस के बारे में आपके साथ शेयर करते हैं, इन रेशोज़ के बारे में अगर आपने जानना है अलग से वीडियो हम उसके बारे में बनाएंगे, तो के लिए आप मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा। और ये जो वीडियो हम बनाते हैं एक काफ़ी रिसर्च के बाद हम बनाते हैं, तो आपकी सपोर्ट की भी हमें ज़रूरत होती है। तो काइंडली चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं जनाब अगले वीडियो में एक और टॉपिक के साथ, एक और कंपनी के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।